Hello everyone, Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका सानवी ब्लॉग में। यहाँ पर देखिए, मैं चार ब्रेड से आज नाश्ता बनाने जा रही हूँ। चार ही ब्रेड से बनाएंगे हम और बहुत सारे हम पकौड़े बनाएंगे। तो ब्रेड पकौड़ा बनाने वाली हूँ मैं। तो यहाँ पर बिना कोई स्टफिंग के मैं यहाँ पर बनाऊँगी और झटपट से बिना कोई ताम झाम के यहाँ पर ये बनाकर चार ही ब्रेड से ढेर सारा पकौड़े का रेसिपी मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्किप ना करिए। और अगर आपको हमारा ये झटपट से बन जाने वाला ब्रेड पकौड़ा की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ अपना एक प्यारा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो इसके लिए मैंने चार ब्रेड को चौकोर में काट लिया है, चार पीस कर लिया है और थोड़ा सा इधर बेसन लिया है मैंने आधा कप और इसमें रेड चिली पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, यहाँ पर धनिया और हल्दी भी ऐड कर लेंगे हम। और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने दही रखा था, ये गाय का दूध का दही है तो मतलब उतना बढ़िया जमा नहीं था, तो इसे मैंने ले लिया है। आपके पास जो भी दही हो आप ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा मैंने दही भी इसमें ऐड कर लिया है। बस इसको घोल लेंगे बिना कोई ताम झाम के, बिना कोई झंझट के हम यहाँ पर पकौड़ी बना रहे हैं। तो यहाँ पर इसको बिना लम्स फ्री बना लेंगे बैटर, एक थिक बैटर बनाएंगे इसका हम। ये देखिए मैंने घोल लिया है इसको, बेसन को। और यहाँ पर गैस पर मैंने कढ़ाई बैठा दिया है, इसमें ऑयल भी बैठा दिया था मैंने। तो देखिए इसमें डिप करके सारे ब्रेड को हम इसमें तेल में छोड़ देंगे एक एक करके। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और झटपट से बन जाने वाला है। आपके पास अगर अचानक से कोई मेहमान भी, गेस्ट भी आ जाते हैं तो उन्हें भी आप झटपट से बनाकर ब्रेड पकौड़े ऐसे खिला सकते हैं। या फिर बच्चे लोग को लंच बॉक्स में देना हो या फिर कभी भी आपको कुछ चटपटा खाने को मन करे तो इसे बना सकते हैं बिना कोई स्टफिंग का, कोई झंझट नहीं है इसमें बनाने में, मिनटों में बन जाने वाला ये रेसिपी है। तो ये देखिए सुनहरा हो चुका था एक तरफ से, तो इसको हम पलट लेते हैं। ये कितना बढ़िया कलर आया है और खिल खिल के कितना बड़ा बड़ा दिख रहा है। और चार ही ब्रेड से हम इतना सारा पकौड़े बनाकर रेडी करेंगे। तो बस ये हो गया था, तो मैंने इसको सारे को निकाल ले रही हूँ। और ऐसे ही मेरे पास नेक्स्ट भी जो बचा है उसको भी ऐसे ही मैंने उसी प्रोसेस से तल लिया है। ये देखिए इसको भी मैं निकाल ले रही हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया पकौड़े मेरा चार ही ब्रेड से इतना सारा पकौड़े बनकर रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग को हमारा ये रेसिपी पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।